असलाम अलेकुम गाईज, होगसो आप सुब लोग बहुत अच्छ होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे, अपना रख रहे होंगे, बहुत सरा ख्याल, तो आज मैं बनाने जारी हूँ पकोडा कडी, तो कडी बनाने का बहुत असान तरीका है, मेरे पास आपके लिए और ब मैंने साइज के ओईल में एड कर दिया है, हांडी के अंदर, और साथ मैंने कडी पते भी दो तीन इसके अंदर एड कर दी, अब हम इनको अच्छी तरह से भून लेंगे, और जब तक ये मसाला जो है, ये प्याज हमारे हलके ब्राउन हो रहे हैं, तब तक हम तही के अंदर जो है, वो बेसन को मिक्स कर लेते हैं, जी गाइज, यहां पर मैंने तही लिया, तो इसको मैंने अच्छी तरह से फैंट लिया है, और थोड़ा सा पानी अड किया है, ये एक जग जो है, तकरीबन ये दो लीटर जो दही का मैंने बनाया, तही की लसी बनाई है, इसको मैंन तो लीडर है तकरीबन यह इतनी ही हम कड़ी के अंदर समाल करें मैं कुछ ज्यादा बना रही हूं कड़ी इसलिए जब भी मैं बनाती हूं तो हम सायों में जरूर देती हूं इसलिए मुझे थोड़ से ज्यादा बनानी पड़ रही है तो यहां पर मैंने एक प्याली के या ना बने चीक आइस यह लीक्वड हमारा जो है यह हो चुका है रेडी और अब हम इसको कर देते हैं साइट पर और बाकी मसाला चार्ज वो रेडी कर लेते हैं और वो किस तरह से रेडी करने हैं आए मैं आपको दिखाती हूं ध्या इध, यहांखा यहांगे मैंने एक रेंडर ले लियान तो उसके अंदर यह लेसे ज्याहन है इसको जश्वाइन का मौसम है तो ताजा लेसे आयो ऑगग धा तो ये मैंने अधर के 2 अधिकष करक राटके इनके अंदर add करूंगी अद्र को मैं freeze करके रख लेती हूं बाज अधर जो नहीं मिलता तो इस वज़स मैं freeze करके रख लेती हूं यह जो है यहाँ पर मैं एक टमाटर लिए है इसको भी मैं grinder के अंदर मोटा मोटा काट के डाल दूँगी और इसके साथ ही मैंने एक पाव के करीब हरी मिर्चे ली है और वो भी मैं सादी के सारी ग्रेंडर के अंदर बहर दूँगी जी कैस ये सारी चीजे मैंने ग्रेंडर के अंदर डाल दी है और अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी अड़ करूँ थोड़ा से मैंने लिया है पानी तकरीबन आदा कप और इसमें मैंने एड़ कर दिया है और अब हम सारी चीजों को कर लेंगे देख रहा है कि यहां पर दोनों चीजे हो चुकी है रैड़ अब हम चलते हैं अपनी हाडी की तरफ देखते हैं वहां किया हालात है और उसके बाद तमाम मसाले जो मैंने ग्रेंड किये हैं में उसके अंदर एड़ कर देंगे जी काईज अब देख सकते हैं कि प्याज हमारे ब्राउन हो चुके हैं अब हम इनके अदर सारे मसाले जो हैं वो करेंगे एड़ यह हमें इसके अंदर एड़ कर देते हैं और अब हम इनको तकरीबन 15 मिनिट के लिए अच्छी तरह से पका लेंगे इसके साथ मैं इसमें तमाम जो नमक बगारा हैं वो भी इसके अंदर एड़ कर देती हूं मैं कड़ी कुछ जादा पका रही हूं तो इसलिए मैंने यहाँ पर डेढ़ चमच भरके जो है वो नमका ले लिया है हरी मिर्चे हम पहले ही एड़ कर चुके हैं इसलिए हम सिर्फ कल साथ ही जो है वो हलका सा टाच देंगे हम रेट चिली का पिसी होई का ताके थोड़ा सा जो है वो इसका टेस्ट हो जाए और साथ ही कलरिंग भी इसकी अच्छी हो जाए अब हम इन सब कर देते हैं कवर तकरीबन 10 मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर और पकाते जाएंगे जी जा शूंका नम्त लेट है तक देख और भी इसका और प्रच के लिए एक जग जो था दो लीटर मिने लिए जो ड़ा मालका ने अ Ż梟 टेशा लिए हैं इसलिए इनके अंदर ज्यादा पानी ही डालेंगे तो अब हम इसको कवर करक्षम दे जब तक इसको आता है वाल और फिर हम इसको देखेंगे तब तक हम अपने पकोड़े का मसाला ready करते हैं जी guys जब तक हमारी कड़ी को boil आ रहा है तब तक हम पकोड़े का समान ready कर देते हैं यहाँ पर मैंने बाउ ले लिया उसके अंदर मैं add करने वादी हूँ यह आलू मैंने लिए एक किलो इससले मैंने जाधा कडी बना दी हैं तो इसलिए मैने आलू और सब चीजे चीजे मैं जाधा ह्जाब लिए। मैं धेर चीज साथी जाहिएक। खोश्क धनिया पटर जाएगा एक चमच, साबत धनिया जाएगा इसके अंदर एक यां डेड़ चमच, मेथवी जाएगी इसके अंदर तक्रीबन एक चमच भरके, नमक लेंगे हम एक चमच भरके, लाल मिरच हम लेंगे एक चमच भरके और अब हम इन तमाजी गाईज ये सारी चीजे मैंने एड़ कर दी है बेसर तकरीबन डेड़ पाउ मैंने इसके अंदर डाला है अब हम इनको कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स और साथ ही हम आईल करम करने रख देंगे और जब तक हमारी कड़ी जो है वाइल हो रही हम सारे पकोड़े निकाल लेंगे थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी एड़ करते जाएंगे और इसको चिद्रा से मिक्स कर लेंगे पकोड़े बनाने की रैस्मी मैंने पहले भी आपके साथ शेयर की हुई है लेकिन जो कड़ी में डालने वाले पकोड़े हैं वह सरा हम सारा मेटीरिकल काटेंगे ना ओल्ड़ प्याज ह Renee साब बारी बारी काटें्ड बॉइल आना शुरू होने ही वाला है तो अब हम इसका थोड़ी देर के लिए वेट करते हैं और फिर जब यह तियार होने वाली हो जाएगी तब हम आपको दिखाएंगे जी काईज आप देख सकते हैं कि कड़ी को बॉइल आना शुरू हो चुका है यह उबल के उपर आ रही है यहाँ पर जो है कड़ी संबाने ही बहुत मुश्कल होती है क्योंकि जब यह उबलना शुरू हो जाती है तो फिर काफी देर तक 10 मिनट तक ऐसे उबलती रहती है तो इ बेसर जादा नहीं इसके अंदर एड करते हैं जो मैंने मिकदार बताई है बिल्कुरू सी मिकदार के मताब़क आप अगर कम पकानी यह तब भी आप एड करें तो कड़ी को हमारा जो वाइल आना शुरू होगा है मीटियम फ्लीम मैंने रखा हुगा है कभी लो कर देती हू या डेड़ घंटा यह लेगी और फिर हम आपको दिखाएंगे कड़ी जो है वह हमारी कैसी बनी अब देख सकते हैं कड़ी हमारी रेडी होने वाली बस थोड़ी देर इसको लगेगी और इसके साथ ही हमने रख दिया है पैन उसमें ऑईल एड करके चुले के उपर और और अब हम सासाथ पकोड़े बना लेते हैं ची गाइज यहाँ पर एक और ट्रिक आपको बताती है जो कड़ी मैंने चेक की है तो इतनी खटी नहीं है तो अगर आपकी कड़ी जो कम खटी हो तो उसका सही तरीका यह है कि आप इसमें थोड़ा सा लीमू का रस एट कर दे उससे जो कड़ी वह मज़दार भी बनती है फ्लेवर भी अच्छा आता है और फिर खटी भी हो जाती है तो यहाँ पर मैं ले रही हूं लीमू का रस तकरीबन तीन चार चमच यह मैंने इसके अंदर एट करती है तो अब इससे कड़ी का जायका भी पहुत अच्छा बन जाएगा खटी भी बनेंगी और मज़ा भी आएगा खाने में तो हो शुद्धा हो चुका है थोड़ा सा मैने गहां मसाला डालके चेकिया थो घुथी हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसके अंदर फोकोडे अड़ करते जाएएं कड़ी में डालें वाले फोकोडे शोटे बनाते और यह कड़ी में अच्छे भी लगते हैं और दिखने में भी अच्छे लगते हैं तो इस तरह करके हम सारे पकोड़े इसके अंदर एड़ कर लेंगे यहां पर आपने फ्रेम को मीटियम रखना है मीटियम पर आप इसको जितने भी पकोड़े हैं उनको बनाना है यहांपर सारे पकोड़े मैंिकेकर कर तरह क्लूंगी आज्स्ता आज्स्ता और पिर जब यह लाइट क्लाओन सोंगे तब तब हम इनको निकालते जाएंगे में और रीच्टा करके वे पकोड़े समने कर दились तरफ जाएंगे के वो कड़ी जो हमारी कहां तक पहुंची जी गाइस पकोड़े हमारे हो चुके हैं अच्छी तरह से पग गे हैं क्रिस्पी और क्रंची से बने हैं पकोड़े यह हम टोकरी के अंदर निकालते जाएंगे असली बेसन की पहचान यह है अगर आपको असली बेसन का नहीं पता चर रहा कि असली बेसन कैसा होता है कड़ी मजदार नहीं बनते तो असली बेसन की निशानी यह है कि असली बेसन अगर होगा तो पकोड़े भी नरम बनेंगे और कड़ी जो है वो वो भी जो है वो जाएका उसका जबर्दस्त होगा तो असली जो बेसे ना उसके पकोड़े भी नरम बनते हैं जी गाइज यहाँ पर कड़ी हमारी हो चुकी है बिलकुल रेडी और अब हम इसको लगाएंगे जीरे और मेथी का तड़का तो अब मैं दिखाती हूँ जितने पकोड़े मैंने इसके अंदर डालने के दिए बनाए हैं वो भी सारे और तड़का लगाते हूँ यह आपको दिखाती हूँ कड़ी को कैसे तड़का लगाते हैं उससे कड़ी का टेस्ट जो है टबल ट्रिपल हो जाता है बहुत ही लजीज किस बहुत ही जाइकेदार बनती है जी गाइस आप देख सकते हैं किस तरह मैंने टोकरी भर के जो है पकोड़ों की बना लीए अब वह सारे चाहेंगे कड़ी के अंदर थोड़े से हम लख लेंगे अफ्तारी के लिए और बाकीस जो है वह हम सारे कड़ी के अंदर आड़कर हम लगाएंगे तड़का हलका सा तड़का लगाने के पाद इसके साथ ही जो है हम इसके अंदर मैं फ्लेम को यहां बिलकुल मीडियम बड़के लो ही रखा हुआ है क्योंकि अगर यह जल जाएगा तो फिर यह टेस्ट नहीं आएगा जीरे का तो इसलिए मैंने बिलकुल लो फ्लेम पर इसको बून देने ठीक है तो यह पकना शुरू हो चुका है और इसके साथ ही हम इसके अंदर थोड़ी सी मेथी लेंगे और वो तकरीबन हलका सा चमच मेथी का और वो भी इसके अंदर एट कर देंगे हलकी से हला लेंगे दूनों चीजे यह तड़का हमारा त्य करते हैं कड़ी के अंदर यह हमने तड़का अपना जो है यह कर दिया है कड़ी हमारी पिल्कुर रेटी है अब हम इसके अंदर हलका सा एक चमचव मसाला मिक्स यह है वह एट करेंगे और इसके साथ ही हम इसके अंदर जो हमने पकोडे बनाए हैं जो हमने पकोडे बनाये है वो हम इसके अंदर आड करते जाएंगे आइस्ता इस्ता करने ज्यादा पकोड़े हैं तो मैं आइस्ता इस्ता इनके अंदर एड़ कर देती हूँ फ्लेम को आपने बंद कर देना यहाँ पर यह ले जी हमारी जो कड़ी है वो हो चुकी है रेडी तो अब हम इसको करते हैं डेश आउट जी गाइस कड़ी हमारी रेडी है बहुत ही टेस्टी बनी है और अब मैं इसके उपर धनिया हलका सा लगाऊंगी और यह बहुत ही और यह बहुत ही टेस्टी बनी है तो मुझे अमीद है मेरी आज की रस्पी आपको बहुत पसंद आई होगी इसके साथ ही मुझे दीजिये अजाज़त खुश रहिए आपाद रहिए मुझे कमेंट जरूर किया करें और इसके साथ अल्ला हाफिज